आज से हम एक ऐसे उत्तुंग शिखर की ओर अपने कदम बढ़ा रहे हैं जिसकी उज्ज्वलता, धवलता और जिसकी ऊंचाई उन लोगों के लिए बेहद उपयोगी है जिन लोगों के जिगर में ऊंचाइयों को छूने की तमन्ना है। दुनिया में शिखर तो कई कहलाते हैं, लेकिन उनमें से ऐसे शिखर कम ही होते हैं जो कि धरती वासियों के लिए एक आदर्श का काम कर जाए। आज यदि हम कैलाश पर्वत की बात करें, एवरेस्ट की बात करें, तो इंसान के लिए संभव है वह किसी ज़मीनी ऊंचाई की बात होगी, लेकिन हम जिस शिखर की ओर अपने कदम बढ़ा रहे हैं वो कोई ज़मीनी शिखर नहीं है, वरन इंसान के ज्ञान का शिखर है, इंसान के अध्यात्म का शिखर है, इंसान की आध्यात्मिक ऊंचाई का शिखर है। दुनिया में दो तरह का ज्ञान होता है। एक ज्ञान तो वह कहलाता है जिसे कि हम सांसारिक ज्ञान कहते हैं, और दूसरा ज्ञान हम उसे कहते हैं जिसे कि हम आध्यात्मिक ज्ञान कहते हैं। सांसारिक ज्ञान प्राप्त करने के लिए इंसान को एम ए, एम फिल या एम बी ए के रास्ते पर चलना पड़ता है, लेकिन अध्यात्म का ज्ञान प्राप्त करने के लिए हमें ऐसे आध्यात्मिक गुरुजनों के सानिध्य में चलना होता है जिन्होंने निरंतर चिंतन करते हुए, निरंतर अपनी साधना करते हुए, निरंतर अपने प्रकाश को उपलब्ध करते हुए स्वयं को उपलब्ध किया, स्वयं के दीप को ज्योतिर्मय किया और अब वे हम सब लोगों के लिए कल्याणकारी साबित हो सकते हैं।
हम इंसानों को रहना उन्हीं लोगों के साथ चाहिए जिन लोगों का दीप जला हुआ है। गुरु उसे ही कहते हैं जिनका दीप जला हुआ है, कि जिनके संस्पर्श से, जिनके सत्संग से, जिनके पास बैठने मात्र से हमारे भीतर एक आध्यात्मिक शांति, एक आध्यात्मिक ज्ञान की हिलोर जगने लगती है, वे ही गुरु गुरु कहलाते हैं। आज हम लोग किसी सांसारिक ज्ञान की बात नहीं करेंगे, हम उस आध्यात्मिक ऊंचाई और आध्यात्मिक ज्ञान की चर्चा करेंगे जो कि प्रत्येक व्यक्ति का एक अंतिम उद्देश्य होता है। व्यक्ति जन्म लेता है, विद्यालयों में जाता है, व्यापार करता है, लेकिन जीवन के अंतिम चरणों में उसे अपने जीवन के आध्यात्मिक उन्नति के लिए, आध्यात्मिक विकास के लिए, अपने मोक्ष पुरुषार्थ के लिए अपनी ओर से प्रयत्न करना होता है। दुनिया में एक महान शास्त्र की रचना हुई है, वे शास्त्र कहलाते हैं उपनिषद। उपनिषद शब्द का अर्थ होता है अपने पास बैठना। तीन शब्द धार्मिक और आध्यात्मिक परंपरा में उपयोग में लाए जाते हैं। पहला है उपनिषद, दूसरा है उपवास और तीसरा है उपासना। शब्द तीनों अलग-अलग दिखाई देते हैं, लेकिन बुनियादी तौर पर तीनों के अर्थ एक ही हैं। उपनिषद का अर्थ भी होता है अपने पास बैठना, उपवास का अर्थ होता है अपने में स्थित होना, और उपासना का अर्थ होता है अपने इर्द गिर्द ही अपने आप को विराजमान करना। अर्थात अपने में ही ईश्वरीय तत्व को तलाशना, ब्रह्म तत्व को स्वयं के पिंड में देखने का नाम ही उपासना होता है। तो एक तरह से उपनिषद, उपवास और उपासना, ये तीनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, एक दूसरे के पूरक हैं, एक दूसरे के पर्यायवाची हैं। भारतीय संस्कृति जिस ज्ञान परंपरा को अपने साथ लिए हुए है, उसका बहुत बड़ा हिस्सा उपनिषदों में छिपा हुआ है। एक तरह से भारत के संपूर्ण आध्यात्मिक ज्ञान को किसी एक शास्त्र में देखा जा सकता है तो वो उपनिषदों का शास्त्र है।
कोई यह ना समझे कि उपनिषद किसी एक धर्म, एक पंथ या परंपरा के हैं। ज्ञान तो प्राणी मात्र के लिए होता है, जैसे सूरज किसी एक इंसान, एक समाज या एक जाति के लिए नहीं होता, वैसे ही दुनिया का कोई भी महान शास्त्र किसी एक धर्म परंपरा के लिए नहीं हुआ करता। सूरज सबको रोशनी देता है, जो भी आंख खोलेगा उसको सूरज रोशनी देगा। आग सबकी रोटी पकाती है, जो भी पकाना चाहेगा। बादल सबकी प्यास बुझाते हैं, जो भी बुझाना चाहेगा। तो दुनिया के महान धर्म शास्त्र भी प्राणी मात्र के कल्याण के लिए रचे हुए होते हैं। और कुछ शास्त्र तो ऐसे होते हैं, कुछ धार्मिक किताबें ऐसी होती हैं जो कि सार्वकालिक हो जाया करती हैं, सार्वभौम हो जाया करती हैं, सार्वजनीन हो जाया करती हैं कि अतीत में पढ़ा लोगों ने तो लोगों ने उससे रोशनी पाई। आज भी अगर लोग उनमें से प्रकाश की किरणें लेना चाहे तो उन्हें आज भी रोशनी मिल सकती है। और भविष्य में भी जब भी मानव मात्र के भीतर एक आध्यात्मिक प्यास, एक आध्यात्मिक अभीप्सा जगेगी, तो ये धर्मशास्त्र, धर्म की ये पुरानी महान किताबें प्राणी मात्र की उस अभीप्सा को तृप्त करने में सहायक बनेंगे। उपनिषद ऐसे समझिए कि भारत की नींव है। उपनिषद यूं समझें कि आत्मज्ञान और ब्रह्म विद्या को जानने के लिए व्यक्ति को उपनिषदों की शरण में आना होगा। शायद जिस उपनिषदों का ज्ञान प्राप्त करने के लिए पहले लोग गुरुजनों के गुरुकुल में जाकर के अध्ययन किया करते थे, अब वे ही उपनिषद हम सब लोगों के लिए सहज रूप में ही उपलब्ध हो रहे हैं। जरा कल्पना कीजिए कि यदि किसी दीप की रोशनी को प्राप्त करने के लिए किसी व्यक्ति को हजारों किलोमीटर की यात्रा करनी पड़ती हो और वही दीप यदि इंसान की दहलीज पर आकर के रख दिया जाए तो हम इसे क्या कहेंगे? अपना सौभाग्य कहेंगे कि यह हमारा सौभाग्य है कि हमारे अपनी देहरी पर दीप आया, सूरज आया। यों तो लोग गंगा जी में स्नान करने के लिए कई लंबी दूरियाँ तय करते हैं और तब कहीं जाकर उनको हरिद्वार या इलाहाबाद, प्रयाग तीर्थराज में स्नान करने का पुण्य उपलब्ध होता है। पर यदि किसी नहर के ज़रिए वही गंगा हमारे गाँव और हमारे शहर तक पहुँच जाए तो हम उसे क्या कहेंगे कि हे प्रभु, तुम्हारी महती कृपा हुई कि जिस चीज़ को पाने के लिए हमारे बुज़ुर्गों ने, किसी भगीरथ ने भागीरथी प्रयास किए थे, वही भागीरथी आज हम लोगों के द्वार पर आ पहुँची है। तो उपनिषद हमारे लिए ऐसी ही किसी अध्यात्म की गंगा है। ऋषि मुनियों ने सैकड़ों सैकड़ों वर्षों तक गुफाओं में रहकर, जंगलों में रहकर, पर्ण कुटीरों में रहकर के चिंतन किया, तपस्या की, साधना की, आत्मज्ञान, अध्यात्म ज्ञान और ब्रह्म विद्या को जानने का अथक प्रयास किया। उनके वे सारे प्रयास, उनके वे सारे चिंतन एक कुंजी के रूप में हम सब लोगों को उपनिषद के रूप में उपलब्ध है। यूँ तो उपनिषद बहुत विशाल है, जैसे सागर विशाल है वैसे ही उपनिषद विशाल है, जैसे पृथ्वी विशाल है वैसे ही उपनिषद भी विशाल है, जैसे इंसान का हृदय विशाल है वैसे ही उपनिषद भी विशाल है। लेकिन उन्हीं उपनिषदों में से आज हम एक खास उपनिषद का चयन करते हैं और उसका नाम है कठोपनिषद, जिस पर हम लोग कुछ चिंतन करेंगे, अपने लिए ज्ञान की रोशनी प्राप्त करने का प्रयत्न करेंगे। याद रखिए, दुनिया में कुछ शास्त्र ऐसे होते हैं जो कि पब्लिक ग्राउंड में बैठकर जिनके बारे में चिंतन किया जाता है, लेकिन कुछ शास्त्र ऐसे होते हैं, कुछ महान किताबें ऐसी होती हैं जिनको कि अपन लोग गिने चुने लोगों के बीच में बैठ करके चिंतन और मनन के लिए, आत्मविद्या प्राप्त करने के लिए अपन लोग उपयोग करते हैं। क्योंकि ऐसे उपनिषदों का श्रवण करने के लिए, उन पर चिंतन और मनन करने के लिए पात्रता चाहिए। बगैर पात्रता के यदि हमारे हाथों में अमृत भी आ जाएगा तो पात्रता नहीं होगी तो हम अमृत को पाकर के भी क्या कर लेंगे। दानवों के हाथ में अगर अमृत आ जाएगा तो वे अमर हो भी जाएँगे तो क्या होगा? उनकी अमरता दुनिया के लिए संकटकारी बन सकती है।
राम अगर अमृत पीते हैं तो दुनिया का कल्याण होगा, रावण अगर अमृत पी जाएगा तो अहंकारी और घमंडी हो जाएगा, वो किसी सीता माता के अपहरण का दुस्साहस कर बैठेगा। तो पात्रता चाहिए। बगैर पात्रता के न ज्ञान उपयोगी होता है, न कोई मंत्र उपयोगी होता है, न धर्म उपयोगी होता है। आजकल प्रथा चल पड़ी है कि प्रत्येक व्यक्ति अपने आप को धर्म का अनुयायी कहता फिरता है। धर्म की भी पात्रता चाहिए। कोई व्यक्ति मंदिर जाता है, ऐसा नहीं हर व्यक्ति मंदिर निकल पड़े। मंदिर की पात्रता चाहिए तो मंदिर जाना सार्थक हो पाएगा। जरा सोचो कि किसी व्यक्ति को अध्यात्म का पथ मिला हुआ है, उस व्यक्ति के सामने अगर सांसारिक ज्ञान की चर्चा की जाएगी तो उसको क्या लगेगा? बोरियत लगेगी। बोले कि ये सब क्या चर्चा हो रही है? और कोई व्यक्ति अगर सांसारिक जीवन में रचा पचा हुआ है, उसके सामने यदि आत्मज्ञान और अध्यात्म ज्ञान की बात की जाएगी तो उसको क्या लगेगा? बोरियत लगेगी। मुझे पता नहीं क्या कहा जा रहा है, ये सब आत्मा परमात्मा, ये सब क्या चीजें हैं? ब्रह्म विद्या क्या चीज है? उपनिषदों का श्रवण करने के लिए अंतर्हृदय में एक गहरी प्यास चाहिए, एक गहरी श्रद्धा चाहिए, एक गहरी मुमुक्षा चाहिए, तभी उपनिषद सार्थक हो सकते हैं। तो जैसा कि मैं कह रहा था कि सांसारिक ज्ञान जीने वाले व्यक्ति को अगर आध्यात्मिक ज्ञान की चर्चा की जाएगी तो व्यक्ति उस ज्ञान को ग्रहण न कर पाएगा। दुनिया में दो तरह के रास्ते होते हैं, एक सफलता का रास्ता होता है और दूसरा सार्थकता का रास्ता होता है। सफलता का रास्ता सांसारिक ज्ञान का परिणाम है और सार्थकता का रास्ता आध्यात्मिक ज्ञान का परिणाम है। एक सांसारिक जीवन जीने वाले व्यक्ति के लिए आशीर्वाद अगर बनता है तो कहेंगे भैया ईश्वर तुम्हें सफल करे, हम्म, ईश्वर तुम्हें सफल करे। लेकिन अध्यात्म के रास्ते पर चलने वाले इंसान के लिए आशीर्वाद होगा, ईश्वर तुम्हें सार्थकता प्रदान करे। सफलता दुनिया से जुड़ी हुई चीज है और सार्थकता मोक्ष, ब्रह्म, परमात्मा, उनसे जुड़ा हुआ पहलू है। कठोपनिषद इसलिए पहले पात्रता चाहिए ताकि हम लोग कठोपनिषद पर चर्चा कर सकें, क्योंकि कठोपनिषद में शब्द ही पहले से बता रहा है कठोपनिषद, कि जो उपनिषद कठिन है उसका नाम है कठोपनिषद। जो काठ की तरह, जो लकड़ी की तरह कठोर होता है वो ऐसा उपनिषद है।
ये कोई ऐसा बहता हुआ पानी नहीं है कि गए और डुबकी लगा ली। ये वो पानी है जिसे कि हमें जमीन पर से पहाड़ पर चढ़ाना होगा। तो कठोपनिषद वो उपनिषद का ज्ञान कि जिसमें कठिनाई से जो समझ में आता है उसको हम कहते हैं कठोपनिषद। कठोपनिषद के रास्ते पर आने के लिए गुरु और शिष्य दोनों को तैयार होना होगा। गुरु को भी अपने आप को पूरी तरह से ब्रह्म विद्या से जोड़ना होगा और शिष्य को भी अपने आप को पूरी तरह से ब्रह्म विद्या से जोड़ना होगा। और जब कोई व्यक्ति ब्रह्म विद्या के रास्ते पर चलता है तो याद रखो, बीच में अगर हम संसार को ले लेकर के आएँगे तो ये हमारे लिए बहुत बड़ा अंतराय होगा, बहुत बड़ी बाधा होगी। अगर आप में से भी किसी को लगता है कि उसमें प्यास नहीं है अध्यात्म की, तो मैं अनुरोध करूँगा उसे कठोपनिषद को सुनने का कोई अर्थ नहीं है, क्योंकि जब तक हम चातक नहीं बनेंगे तब तक स्वाति जल हमारे लिए परिणामदायी नहीं हो पाएगा। तो आइए हम लोग चलते हैं इस महान उपनिषद की तरफ। ये कोई बहुत बड़ा उपनिषद नहीं है, लेकिन बहुत सारे रहस्यों को अपने आप में लिए हुए हैं। पुराने जमाने में जो महान शास्त्र रचे जाते थे, उन शास्त्रों को ऐसे ही सहज रूप में कैसे कहा जाए, सहज रूप में शिष्यों के जिगर में कैसे उतार दिया जाए, तो एक संवाद होते थे गुरु और शिष्य के बीच में। तो आज यदि हम गीता को देखते हैं तो गीता में क्या है? कृष्ण और अर्जुन के संवाद हैं। हम्म? ऐसे ही योग वाशिष्ठ में क्या है? जनक और वशिष्ठ के बीच में संवाद है। अष्टावक्र गीता क्या है? जनक और महर्षि अष्टावक्र के बीच में संवाद है। भगवती सूत्र क्या है? महावीर और गौतम के बीच में संवाद है। ऐसे कठोपनिषद भी एक संवाद है। तो पहले एक घटना घटती है। बोले ज्ञान क्यों पैदा हुआ? किसी भी तत्व का अगर जन्म होता है तो ऐसे ही किसी भी तत्व का जन्म नहीं होता। जन्म होने से पहले कोई ना कोई घटना घटित होती है, कोई ना कोई ऐसा निमित्त बनता है जिसके कारण किसी भी ज्ञान का जन्म होता है, किसी भी तत्व का जन्म होता है। भाई अगर अपन लोग भी पैदा हुए तो ऐसे ही पैदा नहीं हो गए, अपने पैदा होने के पीछे भी कोई ना कोई वजह रही है। तो ऐसे ही ज्ञान का भी अगर जन्म होता है तो कोई ना कोई वजह होती है।
तो कहते हैं कि एक समय में एक महान ऋषि हुए जिनका नाम था महर्षि उद्दालक। महर्षि उद्दालक गौतम वंश के वाजश्रवा के सुपुत्र थे। पहले जमाने में ऋषियों के पुत्र, पुत्रियाँ, पत्नियाँ होती ही थी। धीरे धीरे फिर यह संस्कार पड़ा कि जो लोग संन्यासी हो जाते हैं, ऋषि हो जाते हैं, उनको पत्नी मुक्त होना चाहिए। लेकिन पहले भारतीय संस्कृति में जितने भी ऋषि मुनि हुए, वे सब जंगलों में रहते, पर्ण कुटीरों में रहते, उनके पत्नियाँ भी होती, बच्चे भी होते। तो महर्षि वाजश्रवा के पुत्र का नाम था उद्दालक। जैसा कि नाम से ही विदित हो रहा है कि उद्दालक जो जल्दी से उद्दीप्त हो जाते हैं, उनका नाम उद्दालक। तो कहते हैं कि महर्षि उद्दालक ने विश्वजित नाम का यज्ञ आयोजन किया। जब भी किसी भी इंसान के दिल में किसी खास चीज़ को प्राप्त करने की तमन्ना जग जाती है तो इंसान धर्म की शरण में आता है, कोई यज्ञ का आयोजन करता है, कोई ऋषि मुनियों के पास जाकर के आशीर्वाद लेता है। तो विश्वजित नाम का यज्ञ आयोजित किया, अर्थात जिस यज्ञ को आयोजन करने के बाद इंसान दुनिया का दिल जीत सके, उस यज्ञ का नाम है विश्वजित यज्ञ। हो सकता है देवी देवताओं से कोई खास सिद्धि प्राप्त करने के लिए, आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए इस यज्ञ का आयोजन किया हो। यज्ञ की पूर्णाहुति पर जैसी कि परंपरा है कि जब भी कोई यज्ञ पूर्ण होगा तो उसके बाद आए गए ब्राह्मणों को दान दक्षिणा देनी पड़ती है। तो ऋषि उद्दालक ने भी दान दक्षिणा देनी प्रारंभ की और विश्वजित यज्ञ का तो नियम यह कहलाता है कि दान उन चीज़ों का दिया जाता है जो कि तुम्हारे पास सर्वश्रेष्ठ वस्तुएँ हों।
दान या तो देओ मत, पर अगर दान देते हो तो ख्याल रखना चाहिए कि हम हमेशा अपनी श्रेष्ठ वस्तु का त्याग करें, श्रेष्ठ वस्तु का दान करें। यो नहीं कि बूढ़ी गाय गुराने दीजिए, पुण्य नहीं तो आगे कीजिए। ऐसा ना हो कि हम लोग ऐसा दान करें कि अपने तो कोई काम नहीं आ रहा, बोले किसी और को दे दो, मुफ्त का पुण्य भी मिल जाएगा। हकीकत यह है कि अगर कोई व्यक्ति ये सोच करके दान देता है तो ऐसे दान से स्वर्ग मिलने की बजाय उल्टा नरक मिला करता है, उत्थान होने की बजाय उल्टा पतन हुआ करता है। तो उद्दालक ऋषि ने दान देना प्रारंभ किया, अपनी बूढ़ी कमजोर बगैर दूध की गायों का दान देना प्रारंभ किया। उनके एक ज्ञान संपन्न पुत्र थे जिनका नाम था नचिकेता। नचिकेता के मन में विचार आने लगा कि मेरे पिता अगर इस तरह की कमजोर गायों को दान देंगे तो इससे यज्ञ के द्वारा जो पुण्य उन्हें अर्जित हुआ है वो सारा का सारा पुण्य चला जाएगा, व्यर्थ हो जाएगा। तो पुत्र ने अपनी ओर से पिता को संबोधित करते हुए कहा कि पिताश्री, ये आपके लिए उचित नहीं है। ठीक है, पुत्र ने पिता से कहा तो स्वाभाविक है कि पिता को अच्छा नहीं लगेगा। शिष्य अगर गुरु को ज्ञान देना शुरू कर देगा तो गुरु को अच्छा लगेगा क्या? बेटा अगर बाप को ज्ञान देना चाहेगा तो बाप को अच्छा लगेगा क्या? नहीं लगेगा। तो पुत्र अपनी ओर से कुछ अनुरोध करता है, पिता को गुस्सा आ जाता है। पुत्र कहता है कि अगर सर्वश्रेष्ठ चीजों का दान दिया जाता है तो आपको सर्वश्रेष्ठ चीजों को ही दान देना चाहिए। पिता कहता है कि सर्वश्रेष्ठ तो तू भी है, तो बोले कि फिर मुझे भी दान दे दीजिए। बोले तुझे भी दान दे दूं? बोले हाँ दे दो। बोले जा, मैंने तुझे मौत को दान दिया, यमराज को दान किया। और तब नचिकेता वहां से यमराज के पास जाता है और यमराज के साथ खास तौर पर चर्चा होती है। कठोपनिषद और कुछ नहीं है, नचिकेता का यमराज के साथ होने वाला विशिष्ट संवाद है।
तो ये संवाद क्या होता है, हम लोग इसी का आनंद लेंगे और उस संवाद में से अपने जीवन के लिए ज्ञान की कोई न कोई किरण लेने का प्रयत्न करेंगे। कठोपनिषद की शुरुआत करते हैं और कठोपनिषद की शुरुआत होती है शांति पाठ से। ओम सह नाववतु, सह नौ भुनक्तु, सह वीर्यम करवा वहे तेजस्वी नावधीतमस्तु, मा विद्विषा वहे ओम शांति शांति शांति। उपनिषद का शुभारंभ होता है और शुभारंभ करते हैं ओम के साथ। ओम भारतीय संस्कृति का सबसे पवित्र शब्द है। ईश्वर की अभिव्यक्ति वाला शब्द है। ब्रह्म को व्यक्त करने वाला यह शब्द है। यदि किसी भी इंसान को ब्रह्म तत्व को अपने लिए आमंत्रित करना हो तो उसके लिए एक ही शब्द बनेगा और वो है ओम। ओम का उद्घोष, ओम की अनुगूंज, ओम का जप, ओम का स्मरण, ओम का ध्यान एक प्रकार से ब्रह्म तत्व का ही ध्यान है। तो एक तरह से एक अक्षर में, एक छोटे से शब्द में ईश्वर का अगर आह्वान करना है, ईश्वर का अगर नमन करना है, ब्रह्म तत्व का अगर नमन संपन्न करना है तो सीधा सरल शब्द होगा और वो है ओम। हम लोग अपने व्यवहारिक जीवन में भी ओम नमः का स्मरण कर सकते हैं। किसी भी कार्य का शुभारंभ करना है, नई कॉपी का, नई डायरी का अगर शुभारंभ करना है, ओम नमः। अर्थात ओम अगर हमने लिख दिया तो हमने एक तरह से गणेशाय नमः, लक्ष्मी नमः, सरस्वत्यै नमः, सभी चीजें आकर के उसमें समाविष्ट हो जाती है, क्योंकि दुनिया की कोई भी ताकत ब्रह्म से अलग नहीं है। और ब्रह्म क्या है तो उपनिषद कहते हैं ओम है। ओम ही ब्रह्म है। गीता कहती है ओम इति एकाक्षरम ब्रह्म। ओम एक ऐसा अकेला अक्षर है, अक्षर मतलब जिसका क्षय नहीं हो सकता, इसलिए उसको अक्षर कहते हैं। तो ओम एक ऐसा अकेला अक्षर है जो कि ब्रह्म का वाचक है। इसीलिए पतंजलि जी कहते हैं तस्य वाचकः प्रणवः, कि ईश्वर का वाचक कौन है तो कहते हैं प्रणव, और प्रणव का मतलब होता है ओम।
सिख धर्म में तो ओम को इतना महत्व दे दिया गया कि उनका तो प्रतीक ही एकमात्र यही है, एक ओंकार सतनाम। एक ओंकार सतनाम। बोले सत्य का नाम क्या है? बोले एक ओंकार। उनका तो प्रतीक ही यही है, एक लिखते हैं और फिर ओम कर देते हैं, एक लिखा और फिर ओम कर दिया। तो यह सिख धर्म का प्रतीक है। तो एक ओंकार सतनाम अर्थात ये उपनिषदों से आई हुई एक महान परंपरा है कि लोगों ने ईश्वर का आह्वान करने के लिए एक खास शब्द का प्रयोग किया और वो है ओम। कहते हैं कि जब सृष्टि का जन्म हुआ तो सृष्टि के जन्म के समय सबसे पहला जो अक्षर पैदा हुआ, सबसे पहली जो ध्वनि पैदा हुई वो थी ओम। तो हम लोग भी अपने साथ यह एक व्यवहारिक चरण जोड़ने का प्रयत्न करें कि जब भी हम किसी भी मंगल कार्य को शुरू करते हैं तो उससे पहले ओम या ओम नमः। अपन लोग खास तौर पर ओंकार ध्यान करते हैं, चैतन्य ध्यान करते हैं, उसमें मुख्य रूप से ओंकार की ही साधना होती है। तो कोई ये ना समझे कि हम ओम की साधना करके किसी मंत्र की साधना कर रहे हैं, ओम की साधना करके हम किसी तंत्र की साधना कर रहे हैं, वरन ओम की साधना करके हम ब्रह्म तत्व की, ईश्वर की ही साधना कर रहे होते हैं। तो ओम सह नाववतु अर्थात हे ईश्वर, हम दोनों की साथ साथ रक्षा करें। सहनौ भुनक्तौ, हम दोनों का साथ साथ पालन करें। तेजस्वी नाव धीतमस्तु, साथ साथ ही शक्ति प्राप्त करें हम। मां विद्विषा वही, हम दोनों की पड़ी हुई विद्या तेजोमयी हो, हम परस्पर द्वेष न करें। ऋषि अपनी ओर से कठोपनिषद की शुरुआत कर रहे हैं और शुरुआत करते हुए प्रार्थना करते हैं। भारतीय संस्कृति में यह सबसे प्रसिद्ध प्रार्थना है। समस्त हिंदू समाज में, समस्त हिंदुस्तान में जब भी कोई गुरुकुल में बैठ करके विशिष्ट ज्ञान को धारण करता है, भोजन ग्रहण करता है, प्रार्थना करता है, तो इस प्रार्थना का, इस शांति पाठ का उपयोग करते हैं और जिसमें यह कहा जाता है हम दोनों की साथ साथ रक्षा करें।
गुरु की महानता देखो। शास्त्र की रचना गुरु कर रहे हैं और शास्त्र की रचना करते हुए, कठोपनिषद का निर्माण करते हुए शिष्य की भी भलाई चाहते हैं और वह भलाई की तमन्ना होने के कारण ही वो कहते हैं, हम दोनों की साथ साथ रक्षा करें। गुरु स्वार्थी नहीं होता। गुरु और शिष्य ये दुनिया में दो ऐसे पवित्र संबंध होते हैं जहाँ दोनों ही एक दूसरे का भला चाहते हैं। शिष्य अपनी ओर से गुरु की सेवा का संकल्प लेता है और गुरु अपनी ओर से शिष्य की आध्यात्मिक समृद्धि का संकल्प लेता है। गुरु और शिष्य होना एक बहुत बड़ा दायित्व है। पिता और पुत्र होना एक बहुत बड़ा दायित्व है। मां और बेटी होना एक बहुत बड़ा दायित्व है। सास और बहू होना एक बहुत बड़ा दायित्व है। यूँ नहीं है कि घर में बहू आ गई तो मैं सास बन गई, कि घर में बहू आ गई तो मैं ससुर बन गया। वरन सास और बहू होना एक बहुत बड़ा दायित्व है। बहू घर में आती है तो ये संकल्प लेकर आती है कि आज के बाद मैं इस घर के लिए जीऊंगी और मरूंगी, मैं अपने कुल का गौरव इस कुल के गौरव को बढ़ाने के लिए ही करूंगी। तो ऐसे ही गुरु और शिष्य का संबंध होता है। या तो किसी भी व्यक्ति को शिष्य बनाना नहीं चाहिए, पर अगर शिष्य बना लिया जाता है तो गुरु केवल अपना ही भला ना करता रहे, वरन अपने साथ साथ अपने उस दायित्व का भी भला करे जो कि उसने अपने कंधे पर लिया है, और वो है शिष्य की भलाई का दायित्व। इसीलिए गुरु कहता है कि हम दोनों के साथ साथ रक्षा हो, हे प्रभु, मेरा भी रक्षण हो और मेरे शिष्य का भी रक्षण हो, हम दोनों का साथ साथ पालन करें, मेरा भी पालन हो और जिसने मेरे लिए अपना जीवन समर्पित कर दिया है उसका भी पालन हो। रक्षा जरूरी है, आत्मरक्षा जरूरी है, तो मेरी भी रक्षा हो और आपकी भी रक्षा हो। जब हम ईश्वर के सामने एक बालक बनकर जाते हैं तो हम क्या करते हैं? अपनी रक्षा की प्रार्थना करते हैं। एक पुत्र अपने पिता के पास रहता है तो किस भावना के साथ कि पिता मेरी रक्षा करे। एक बहू अपने ससुर के पास या अपनी सास के पास रहती है तो किस भावना के साथ, ताकि मेरा उनके पास रहने से रक्षण हो सके, मेरा पालन बराबर हो सके। हो सकता है पति गलत निकल जाए, हो सकता है पति छोड़ के चला जाए, तो सास ससुर के पास अगर हम रहेंगे तो वो हमारी रक्षा करेंगे, हमारा भरण पोषण करेंगे, हमारा पालन पोषण करेंगे।
या तो जानवरों की तरह कि बच्चे पैदा हो गए, थोड़े दिन रहे और फिर उड़ उड़ा के मुक्त हो गए। इंसान ऐसा नहीं करते। इंसान सहनावतु, हम सब एक दूसरे का पालन करते हैं, हम सब एक दूसरे का रक्षण करते हैं। याद रखो, धरती वैसे भी परस्पर एक दूसरे पर टिकी हुई है। कभी मैं आपके लिए उपयोगी बन जाता हूँ और कभी आप मेरे लिए उपयोगी बन जाते हैं। ये कहना गलत है कि मेरे कारण ही दुनिया चलती है या तुम्हारे कारण ही दुनिया चलती है। हकीकत ये है, मेरे कारण भी और तुम्हारे कारण भी, हम सब लोगों के कारण ये दुनिया चलती है। अर्थात यहाँ पर प्रत्येक वस्तु एक दूसरे पर टिकी हुई है, आधारित है, अवलंबित है। तो परस्पर टिकी हुई है, इसलिए केवल स्वार्थ मूलक प्रार्थना नहीं होनी चाहिए, वरन प्रार्थना ये होनी चाहिए, सर्वे भवन्तु सुखिनः, सभी सुखी हों, सर्वे संतु निरामया, सभी आरोग्य को उपलब्ध हों, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, सभी का कल्याण हो, मां कश्चित दुख भाग भवेत, किसी को भी दुखों का सामना न करना पड़े, ये प्रार्थना हो। क्योंकि गुरु अपने शिष्य के साथ संवाद कर रहा है, एक ब्रह्म विद्या, एक अध्यात्म ज्ञान के रहस्य की परतों को वो खोल रहा है, इसलिए वो प्रार्थना कर रहा है कि हे मेरे इष्ट, हे मेरे प्रभु, तुम मेरा भी भला करना और मेरे इस शिष्य का भी भला करना। अर्थात हम दोनों की साथ साथ रक्षा हो, हम दोनों का साथ साथ पालन हो, साथ साथ ही शक्ति प्राप्त करें। क्योंकि जब मैं ब्रह्म विद्या की तरफ अपने आप को गतिशील रख रहा हूँ तो केवल मुझे ही उससे शक्ति की प्राप्ति ना हो, वरन मेरे अंतेवासी, मेरे शिष्य को भी शक्ति की प्राप्ति हो। हम दोनों की पड़ी हुई विद्या तेजोमयी हो, अर्थात हमारा ज्ञान, हमारी विद्या तेजस्वी हो। ज्ञान वो नहीं है जो कि हमने रट लिया है, ज्ञान वो है जिसकी तेजस्विता हमें उपलब्ध हो गई है। जरा सोचो कि सूर्य में अगर तेजस्विता ना होती तो <laughs> तेज ही सूर्य की ताकत है, तेज ही तीर्थंकर की ताकत है, तेज ही अवतार और पैगंबर पुरुषों की ताकत है। तो इसीलिए यह प्रार्थना की जाती है कि हम दोनों के द्वारा जो ज्ञान अर्जित किया गया है वो ज्ञान तेजोमयी हो, वो विद्या और आगे बढ़े, हम परस्पर द्वेष न करें। शिष्य और गुरु एक दूसरे के बीच में खींचतान न करें, परस्पर द्वेष न करें। भला जब आम सांसारिक प्राणियों के लिए भी द्वेष और वैर करना वर्जित है, तो फिर संन्यास लेने के बाद, संत होने के बाद या ऋषि मुनियों के लिए तो वैर करना पूरी तरह से निषिद्ध है। वैर की बात सोचनी, द्वेष की बात सोचनी भी यहां पर पाप लगती है। ऋषि मुनि, ऋषि का मतलब ही यह हो गया कि इंसान को ऋजुता आ गई है, जो सरल हो गया है, जो एक दूसरे का भला चाहते हैं उनका नाम ऋषि हो गया है। तो परस्पर द्वेष न करें, एक दूसरे का भला चाहें। कैसे चाहें? कहते हैं कि एक दफा समर्थ गुरु रामदास अपने शिष्य छत्रपति शिवाजी के साथ दक्षिण भारत की यात्रा के लिए निकले। बीच रास्ते में तेज बारिश के कारण नदी आ गई, यह समझो कि बड़ा नाला बह रहा था। तो समर्थ गुरु रामदास और छत्रपति शिवाजी जैसे ही उस नदिया के किनारे पहुंचे कि गुरु ने अपने शिष्य से कहा कि तुम यहीं ठहरो शिवा, मैं नदी में उतरता हूं और देखता हूं, अगर नदी पार करने लायक होगी तो मैं तुम्हें आवाज दे दूंगा और तुम चले आना। शिवा ने कहा, गुरुदेव ऐसा नहीं हो सकता, आप यहीं पर रुकिए और मैं नदी में उतरता हूं। गुरु ने फिर मना किया, नहीं नहीं मैं उतरूंगा। बोले कि नहीं नहीं पहले मैं उतरूंगा। दोनों के बीच में दो मिनट तक कहा सुनी हुई, पर छत्रपति शिवाजी अपनी बात पर अड़े रहे। आखिर गुरु ने शिवा से कह दिया, अच्छा जा, तेरी अगर इतनी ही जिद है तो जा। शिवाजी खुशी खुशी निकल पड़े। नदिया को पार करते गए, करते गए, करते गए, उस किनारे पहुंच गए और गुरुदेव को आवाज दी कि गुरुदेव कहीं कोई खतरा नहीं है, बिल्कुल सपाट रास्ता है, नदिया का पानी कहीं पर भी गले से ऊपर नहीं है, आप बेझिझक पधार जाइए। समर्थ गुरु रामदास चले आए और जब दोनों आगे बढ़ने लगे तो समर्थ गुरु रामदास ने अपने शिष्य को डांट लगाते हुए कहा, आज बेटा मुझे बहुत अफसोस हुआ। बोले किस बात का अफसोस हुआ गुरुदेव? बोले अफसोस इस बात का हुआ कि आज तूने मेरी आज्ञा का पालन नहीं किया। जिंदगी में पहली दफा ऐसा अवसर आया है कि शिवा ने अपने समर्थ गुरु का आदेश नहीं माना। बोले गुरुदेव आप क्या बात करते हैं, मैं और आपकी आज्ञा ना मानो ये कैसे संभव हो सकता है? बोले कि नहीं, आज तूने आज्ञा का पालन नहीं किया। मैंने कहा था कि मैं पहले जाता हूं, मगर तू जिद पर अड़ आया और तू नदी में उतर गया।
सोच शिवा, तू अगर रास्ते में कहीं डूब जाता तो क्या हालत होती? मैं तुम्हें कहाँ से ढूंढ कर लाता? छत्रपति शिवाजी ने कहा, गुरुदेव, इसीलिए मैं पहले उतरा, क्योंकि अगर मैं डूब जाता तो आप में इतनी ताकत है गुरुदेव कि आप मेरे जैसे छत्तीस शिवाजियों को पैदा कर सकते थे, पर अगर समर्थ गुरु रामदास डूब जाते तो मेरी तो ऐसी औकात और ताकत नहीं है कि मैं एक भी समर्थ गुरु रामदास को जन्म दे पाता। आप में तो ताकत है कि आप छत्तीस शिवाजियों को पैदा कर सकते थे, लेकिन मुझमें ताकत नहीं है कि मैं एक समर्थ गुरु रामदास को भी जन्म दे सकता। यह है वो घटना जो कि इंसान को इस बात की सबक देती है कि गुरु और शिष्य के संबंध कैसे होते हैं और किस तरह से दोनों एक दूसरे का पालन करते हैं, रक्षण करते हैं, एक दूसरे के लिए शक्ति की प्रार्थना करते हैं और एक दूसरे की विद्या को तेजोमयी बनाने का प्रयत्न करते हैं। तो गुरु अपनी ओर से शिष्य का रक्षण कर रहा है और शिष्य अपनी ओर से गुरु का रक्षण कर रहा है। इसका नाम है ओम सह नाववतु। कि हे प्रभु, आप हम दोनों की साथ साथ रक्षा करें। यह है वो तरीका कि जिसके द्वारा हम कह सकते हैं कि हम दोनों का साथ साथ कल्याण हो, साथ साथ भला हो। मंदिर में जाओ तब केवल अपनी भलाई की प्रार्थना मत करो। मंदिर में जब भी जाओ और ईश्वर को याद करो तो यदि आप एक पिता हैं तो अपने पुत्रों का भी मंगल करो, उनकी भी मंगल प्रार्थना करो। यदि आप एक भुआ हैं तो अपने भतीजे और भतीजियों की भी कल्याण की प्रार्थना करो। यदि आप एक दादा हैं तो अपने घर के समस्त परिजनों के कल्याण की कामना करो। और यदि तुम एक गुरु हो तो तुम्हारे प्रति जितने लोग समर्पित हुए हैं उन समस्त शिष्यों के कल्याण की प्रार्थना करो। केवल खुद का भला चाहने वाला स्वार्थी होता है, लेकिन सबका भला चाहने वाला परमार्थी हुआ करता है। और गुरु का पथ परमार्थ का पथ है। गुरु के चरणों में बैठकर उपनिषदों का पाठ करना, उपनिषदों के ज्ञान का अर्जन करना बिल्कुल वैसे ही है कि जैसे कोई गंगा में स्नान करने के लिए जाता है, डुबकी लगाता है, अपने आप को पवित्र करता है। याद रखो, गुरु के चरण भी गंगा के समान कहे गए हैं, गुरु के चरण भी तीर्थ के समान कहे गए हैं, और गुरु चरणों में बैठना गंगा स्नान के पुण्य को अर्जित करने के समान है।
सच्चाई तो यह है कि गंगा स्नान में जितना पुण्य अर्जित होता होगा उससे कहीं ज्यादा गुरु चरणों में बैठ करके स्नान करने से हो जाएगा। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि गंगा में नहाने से केवल तन का मैल धुलेगा, पर गुरु के पास बैठकर ज्ञानार्जन करने से, ज्ञान की गंगा में अवगाहन करने से मन का मैल धुलेगा। गुरु के पास बैठकर ज्ञान का अर्जन करने से इंसान का अंधेरा छटेगा। हम सब लोग अंधेरों में हैं, मूर्छा के अंधेरों में हैं, और गुरु का काम यही होता है कि अंधेरों को दूर करे, मूर्छा के अंधेरों को दूर करे। गुरु वह जो कि हमें सोते हुओं को जगा डाले, उसका नाम गुरु होता है। जो सोते हुए को जगा दे उसका नाम गुरु होता है। तो हम सब लोग सोए हैं, मूर्छा में सोए हुए हैं, मूड बने हुए हैं। हमें आत्मा का, अध्यात्म का, ब्रह्म तत्व का कोई ज्ञान और बोध नहीं है। इसीलिए गुरु चरणों में बैठते हैं ताकि हमारे भीतर आध्यात्मिक ज्ञान की रोशनी बढ़े और आध्यात्मिक ज्ञान में हम सब लोग अवगाहन कर सकें। इसी सद्भाव के साथ ही हम सब लोग गुरु चरणों में जाते हैं और गुरु चरणों में बैठकर ज्ञान का अर्जन करते हैं। गुरु शब्द का अर्थ ही होता है, गु का अर्थ होता है अंधकार और रू का अर्थ होता है दूर करने वाला। तो जो हमारे भीतर के विकारों के अंधकार को दूर करने वाले होते हैं वे ही हमारे गुरु होते हैं। जो हमारे जीवन के तमस को दूर करने वाले होते हैं वो ही हमारे गुरु होते हैं। प्रत्येक प्राणी मात्र के भीतर तीन गुण होते हैं, तमोगुण, रजोगुण और सतोगुण। तीनों कम या ज्यादा अपन सब लोगों में समाहित हैं। किसी में नब्बे प्रतिशत तमोगुण होता है तो पांच प्रतिशत रजोगुण होता है और पांच प्रतिशत सतोगुण होता है। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनमें नब्बे प्रतिशत सतोगुण होता है, सात प्रतिशत रजोगुण होता है और तीन प्रतिशत तमोगुण होता है। प्रकृति गुणों के संतुलन के आधार पर चलती है। किसी में कोई गुण होता है, किसी में कोई गुण होता है। हो सकता है किसी आदमी में दस दुर्गुण होंगे मगर फिर भी उसमें दो सद्गुण अवश्य होंगे। जो लोग कारागार में कैद हैं तो ये ना समझें कि वो पूरी तरह से गलत ही होंगे। कारागार में कैद रहने वाले लोगों में भी दो सद्गुण होते हैं और जो अपन कारागार से बाहर हैं, जो बहुत अच्छे सद्गुणी कहलाते हैं, उनमें भी दो दुर्गुण संभावित हो सकते हैं। तो एक तरह से यह मानकर चलें कि अपन सभी लोग, हर किसी प्राणी में कुछ अच्छाइयाँ हैं, कुछ बुराइयाँ हैं। अच्छाइयाँ जीने के लिए होती हैं और बुराइयों पर विजय प्राप्त करनी होती है। गुरु चरणों में इसीलिए जाते हैं, इसीलिए पहुँचते हैं।
इसलिए नहीं कि हमें उनकी सेवा का सौभाग्य मिले, इसलिए पहुँचते हैं ताकि हमारे भीतर रहने वाले जन्म जन्मांतर के अंधकार को दूर करने में थोड़ी मदद मिल सके, हमारे कदम प्रकाश की तरफ बढ़ सके, हमारे कदम मुक्ति की तरफ बढ़ सके। प्राणी मात्र गृहस्थाश्रम में प्रवेश करता है, जीवन भर गृहस्थ का ही बना हुआ रह जाता है। ये तो गुरु ही होते हैं जो हमें उस गृहस्थाश्रम में से बाहर खींचने की ताकत रखते हैं और वो हमें गृहस्थाश्रम से वानप्रस्थ और संन्यास आश्रम में ले जाते हैं। हम्म? संन्यास आश्रम में ले जाते हैं। ये ताकत गुरु में ही होती है। एक मूर्छा में पड़ा हुआ इंसान, क्या ये सामान्य बात है कि घर गृहस्थी में उलझा हुआ इंसान अचानक संन्यासी बन जाता है, संत बन जाता है? तो याद रखो, कोई भी व्यक्ति अगर संत बना है तो इसका अर्थ यह है ईश्वर का महान अनुग्रह हुआ, उसके गुरु का उस पर महान अनुग्रह हुआ कि व्यक्ति घर गृहस्थी में उलझा हुआ न रहा, वरन उसमें से निकल करके संत बना। संत बनना सौभाग्य की बात है, ईश्वर की महती कृपा होती है तभी कोई व्यक्ति संत बन पाता है। संत बना यानी ईश्वर ने उसका भला चाहा। कोई व्यक्ति अमीर बना तो इसका मतलब यह न समझ लेना कि ईश्वर ने उसका भला चाहा, लेकिन अगर कोई व्यक्ति संत बना तो निश्चित तौर पर ईश्वर का अनुग्रह हुआ, उनकी कृपा हुई तो हम ईश्वर के थोड़े और करीब हुए। संत, संन्यास ईश्वर के करीब होने का रास्ता है, ब्रह्म तत्व के करीब होने का रास्ता है। तो एक अमीर आदमी प्रभु के करीब नहीं होता, पर एक त्यागी व्यक्ति प्रभु के करीब होता है। हम्म? भोगी व्यक्ति प्रभु के करीब नहीं होता, भोगी व्यक्ति संसार के करीब होता है, लेकिन योगी व्यक्ति ईश्वर के करीब होता है। भोग हमें ईश्वर से दूर करता है और योग हमें ईश्वर का सामीप्य देता है। भोग बुरा नहीं है, भोग बुरा नहीं है, पर ईश्वर के रास्ते पर जाना है तो भोग बाधक है। योग बुरा नहीं है, पर अगर संसार के रास्ते पर जाना है तो योग बाधक है। दोनों एक दूसरे की विपरीत धाराएँ हैं। भोग हमें संसार की तरफ ले जाता है। माता, पिता, पुत्र, पत्नी, बहन, जमीन, मेरा, तेरा, ये सब भाव क्या हैं? ये सब हमें संसार के प्रति ले जाने वाले भाव हैं। लेकिन ईश्वर के प्रति ले जाने वाला भाव क्या होगा कि सभी संयोग संबंध हैं, अपन सब लोग साथ साथ पैदा होते हैं, अपन सभी सहयात्री हैं, अपन सभी लोग सहयात्री हैं। कोई व्यक्ति इस राजमार्ग पर दो घंटे पहले आ गया और कोई व्यक्ति दो घंटे बाद में आया, लेकिन अपन सभी लोग मिल रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं, कोई बिछुड़ रहा है, कहीं कोई पगडंडी आती है, वो उस गांव की तरफ चला जाता है, फिर भी ये राजमार्ग चल रहा है और हम सभी लोग इस राजमार्ग पर, प्रभु के पथ पर अपन सभी लोग बढ़ते चले जा रहे हैं। तो प्रभु का जो मार्ग है वहां पर तो यही लगता है माता पिता एक संयोग मात्र है, पत्नी ये भी एक संयोग मात्र है, जमीन जायदाद ये भी केवल संयोग मात्र है, मूर्छा है, इसलिए हम कहते हैं ये मेरी जमीन और ये तेरी जमीन। ईश्वर को ईश्वर को केवल तभी हंसी आती है कि जब कोई दो सगे भाई आपस में कहते हैं ये मेरी जमीन और ये तेरी जमीन, बीच में रस्सी खींच देते हैं, बोले ये तेरा वाला भाग है और ये मेरा वाला भाग है। ऊपर बैठा ऊपर वाला हंसता है, क्या तेरा क्या मेरा, सबे भूमि गोपाल की। तू ही है जो कहता है ये मेरा और ये तेरा, तेरे हाथ में तो तेरा जीवन ही नहीं है, तो ज़मीन तेरी कहाँ से हो जाएगी। अपन लोगों की मूर्छा होती है, उसके चलते लगता है ये मेरा, ये मेरा, ये मेरा। इसीलिए जैन धर्म के जो संत होते हैं उनके लिए बहुत महान व्यवस्था है कि वे लोग अपने लिए कोई स्थान नहीं बना सकते, कोई मठ नहीं बना सकते, कोई आश्रम नहीं बना सकते, कोई ज़मीन नहीं खरीद सकते। जैन संतों के नाम से न कोई बैंक बैलेंस होता है, न वो पैसा रख सकते हैं, न वो पैसा छू सकते हैं। ये ऐसा क्यों? ये ऐसा इसलिए ताकि तुम्हारे भीतर व्यर्थ का ममत्व, व्यर्थ की मूर्छा न पैदा हो जाए कि ये मेरा मठ और ये तेरा मठ सभी सबका है। ये वो मठ है जहां पर कोई भी आ सकता है, कोई भी उपयोग कर सकता है और जा सकता है। हम्म, कोई भी आ सकता है, कोई भी उपयोग कर सकता है और जा सकता है। कहते हैं एक महान सम्राट हुए जिनका नाम था सम्राट इब्राहिम। कहानी बहुत प्रसिद्ध है, पूरे विश्व में ये कहानी चलती है और कहानी का सार केवल इतना ही है कि सम्राट इब्राहिम के राजमहल में अचानक एक फकीर पहुंचता है और जाकर के वहां आराम से चार पाई लगा करके और सो जाता है। राजमहल के कर्मचारी फकीर को बहुत मना करते हैं कि आपके रहने के लिए सराय खाना बना हुआ है, आप वहां पर जाकर के विश्राम करें। लेकिन वो तो कहता है कि नहीं, यही सराय खाना है, मैं तो यहीं ठहरूंगा, ये धर्मशाला है, मैं तो यहीं ठहरूंगा। कहते हैं कि राजा दूर बैठा हुआ, सम्राट दूर बैठा हुआ ये सब माजना देख रहा है और सोच रहा है यार ये फकीर की बुद्धि सठिया गई या क्या हो गया कि जो राजमहल को धर्मशाला और सराय खाना कह रहा है।
तो कर्मचारी से जब नहीं हट पाए तो कर्मचारी भी किसी फकीर से हुज्जत मोल नहीं ले सकते हैं। संतों से संघर्ष करना ये बहुत घाटे का सौदा होता है। हुँ? संतों की दुआएँ ले लो तो ठीक है, उनकी बददुआएँ मत लो। <coughs> तो कहते हैं कि सम्राट झरोखे में से निकल करके आया राजमहल में और उसने फकीर साहब से जाकर कहा कि ये कर्मचारी आपको ठीक कह रहे हैं, ये राजमहल है, ये सराय खाना नहीं है, आपके लिए मैंने स्पेशली सराय खाना बनाया हुआ है, आप वहाँ जाएँ और विश्राम करें। <laughs> कहते हैं कि फकीर हंसा और कहने लगा, भाई ये सराय खाना ही तो है और नहीं तो क्या है? बोले महाराज ये राजमहल है। बोले राजमहल है? बोले अच्छा। बोले जरा बताओ कि तुम्हारे पिताजी कहाँ रहते थे? बोले यहीं रहते थे, इसी राजमहल में रहते थे। बोले उनके पिताजी? बोले वो भी इसी राय सराय खाने, इसी राजमहल में रहते थे। तो बोले तुम्हारे परदादा जी कहाँ रहते थे? बोले इसी राजमहल में रहते थे। बोले उनके पिताजी कहाँ रहते थे? बोले वो भी इसी राजमहल में रहते थे। तो बोले कि तुम्हारे लड़दादा कहाँ चले गए? बोले वो चले गए। बोले परदादा? बोले वो भी चले गए। बोले दादा? बोले वो भी चले गए। पिता? बोले वो भी चले गए। फकीर हंसा और कहने लगा तो इसका मतलब है तू भी चला जाएगा, इसका मतलब है तू भी चला जाएगा। और ये सुनते ही वो चौंका, बोले मैं भी चला जाऊँगा। बोले कि हाँ ये तो मुझे भी पता है कि एक न एक दिन मैं भी चला जाऊँगा। फकीर ने कहा सम्राट तुम कहते हो ये राजमहल है, पर हकीकत ये है कि जिस राजमहल में इतने सारे मुसाफिर अब तक आए और चले गए, पर दादा लड़ दादा दादा और पिता के रूप में अब तक इतने सारे मुसाफिर आए और सब के सब चलते बने, और तुम भी चले जाओगे, तुम्हारे बेटे पोते लड़ पोते वो भी सब चले जाएँगे। तो जहाँ पर इतने मुसाफिर आकर के रहते हों और चले जाया करते हों, उसे अगर सराय खाना ना कहूँ तो और क्या कहूँ। आँख खुलने की बात है, झिंझोड़ने की बात है। घटना अगर सही तरीके से घट जाए तो इंसान को जगा दिया करती है। और मूर्छा टूट गई। सम्राट इब्राहिम की मूर्छा टूट गई और धरती पर एक ऐसा चमत्कार हुआ कि वो सम्राट इब्राहिम उस दिन के बाद सम्राट, सम्राट इब्राहिम नहीं रहा, वरन जब फकीर वहाँ से निकला तो उसके साथ एक और व्यक्ति निकला और वो था वही सम्राट इब्राहिम, जो कि आने वाले कल में फकीर इब्राहिम के नाम से मशहूर हुआ।
सूफी फकीरों में एक महान फकीर हुआ कि जिसको लोग सम्राट इब्राहिम और फकीर इब्राहिम के नाम से लोग जानते हैं। ये वही घटना है कि जिसमें राजमहल में भी इंसान को सराय खाने का अंतर्बोध दिया गया और व्यक्ति वहाँ से निकल पड़ा और खुदा को, प्रभु को प्यार करने के लिए निकल पड़ा। मूर्छा ही टूटनी कठिन है। गुरु के चरणों में अनेक लोग पहुँचते हैं, मगर फिर भी वो गुरु के चरणों में नहीं पहुँच पाते। इसीलिए कहते हैं पात्रता आवश्यक है। गुरु के पास जाने के लिए भी पात्रता जरूरी है, अध्यात्म का ज्ञान अर्जित करने के लिए भी पात्रता जरूरी है। बगैर पात्रता के ज्ञान भी व्यर्थ हो जाता है। अगर सोचो, अगर हमारे भीतर पात्रता नहीं होगी तो ईश्वर भी, खुद खुदा भी अगर हमारी दहलीज पर आकर खड़े हो जाएँगे तो हम उनको पहचान न पाएँगे। पर अगर हमें पात्रता आ गई, नजरिया आ गया, दृष्टि आ गई, तो हम भिखारी में भी भगवान को देख लेंगे। ये तो पात्रता की बात है। कठोपनिषद उन लोगों के लिए उपयोगी शास्त्र है, आत्मविद्या और ब्रह्म विद्या का शास्त्र है, जिनके भीतर पात्रता है, एक प्यास है कि मैं आत्मा की ऊंचाइयों को उपलब्ध करूँ, मैं आध्यात्मिक उन्नति को उपलब्ध करूँ, मैं अपने ब्रह्म तत्व, ईश्वरीय तत्व और मोक्ष तत्व के प्रति अपने आप को समर्पित करूँ। तो जिन लोगों के भीतर ऐसी उत्कंठा, ऐसी मुमुक्षा, ऐसी प्यास है, उन लोगों के लिए कठोपनिषद की बातें बड़ी उपयोगी हो सकती हैं, क्योंकि ये शास्त्र ऐसा शास्त्र है जो कि हमें यमराज से मुलाकात करवाता है, इंसान को उसकी मृत्यु से मुलाकात करवाता है और ये एहसास करवाता है कि कोई भी व्यक्ति अगर यमराज के पास पहुँचता है तो उसकी क्या स्थिति बनती होगी। तो यमराज के पास जाने का मतलब ये है कि जीवन के प्रति मोह हमने ख़त्म किया, मूर्छा हमने ख़त्म की और अब हम केवल विशुद्ध रूप से आत्मज्ञान और अध्यात्म ज्ञान के लिए समर्पित हुए। जिस व्यक्ति को अपने शरीर को बचाने की तमन्ना होगी, मोह होगा, वो व्यक्ति कठोपनिषद को न समझे, वो किसी गीता की शरण में जाए और उसमें से जीवन जीने की कला समझे। पर जिसको आध्यात्मिक उन्नति चाहिए वो व्यक्ति कठोपनिषद जैसे एक महान उपनिषद की शरण में आए। ये ऐसा शरणदाता है जो कि अपनी दहलीज पर आने वाले, अपने द्वार पर आने वाले हर किसी प्राणी को ये तार दिया करता है। कठोपनिषद कठिन है ये एक उपनिषद, लेकिन दुनिया की कोई भी कठिन से कठिन वस्तु क्यों ना हो, कठिन है तो हम इसके लिए कठिन मेहनत करेंगे, सरल होती तो हम सरल मेहनत करते, पर कठिन है तो हम कठिन मेहनत करके इसको समझेंगे। अपनी बुद्धि का, अपने अंतर्मन का, अपने दिमाग का, अपने दिल का पूरा पूरा उपयोग करते हुए हम इस उपनिषद को समझेंगे, चिंतन और मनन करेंगे और अपने लिए फिर से कोई एक रोशनी का रास्ता तलाशने की कोशिश करेंगे। ईश्वर अपन सब लोगों की इस बारे में मदद करे, ईश्वर अपन सब लोगों की रक्षा करे, अपन सब लोगों का पालन करे, अपन सब लोगों की, अपन सब लोगों को शक्ति की प्राप्ति हो, हमारी विद्या, हमारा ज्ञान तेजोमयी हो। हम लोग कभी भी आपस में द्वेष न करें, प्रेम करें, एक दूसरे से मोहब्बत करें, एक दूसरे को गले लगाएं। आज अपनी ओर से इतना ही निवेदन करते हैं, शेष कल।